हाई गाई गाई वेलकम बैक टू मैं एट्व चैनल सो गाई इस वीडियो में मैं अपनी बाइक में लगाने वाला हूं डीकेल्स और डीकेल्स का अगर आपको मतलब समझाओं तो डीकेल को हम कहते हैं रैपिंग जैसे कि आपनी यूट्यूब पर कहीं वीडियो देखी होगी जिसमें की लोग अपनी बाइक पर ग्राफिकल डिजाइन मतलब की ग्राफिकल स्टीकर लगा के रखते हैं तो मैं भी इस वीडियो में कुछ ऐसा ही करने वाला हूं और रैपिंग जो है मतलब की डीकेल्स जो हैं मेरे पास यहाँ पर आ चुके हैं और डीकेल्स में ने मग लगेंगे और कैसे इंस्तालिंग का प्रोसेस रहने वाला है मैं इसको खुद से नहीं लगवाने वाला अब स्टीकर वाले के पास ले के जाऊंगा जिससे की वो प्रोफेशनली इन डेकल्स को अपनी बाइक में स्टॉल कर देंगे और इसे के साथ करते हैं वीडियो स्टार्ट तो बने रहेगा वीडियो में एंड तक जैसा कि आप देख सकते हैं इस रोल में हमारी पूरी बाइक के लिए स्टिकर आये हुए हैं और इसको मैंने पहले भी ओपन कर लिया था लेकिन आपके सामने में फिर से एक बार ओपन कर देता हूँ इसको और जिस साइट के मैं बात कर रहा था वो है ये CR Decals Design जैसा आप देख सकते हैं तो इनको आप नेट पे भी सर्च कर सकते हैं तो इस साइट से मैंने पूरी रैपिंग ओडर की है तो इस रोल में हमको टैंक से लेकर टेल पैनल तक की Decals मिलते हैं तो अभी आपको एक बार दि देकल कुछ ऐसे लगने वाला है जैसा कि आप देख सकते हैं यह आएगा यहां पर MARVOL वाला टच और यहां पर लिखा आएगा CR Decals Design यह कुछ ऐसे लगने वाला है तो यह रहा इस साइड वाले मरगाड का, जैसे आप देख सकते हैं, ये कुछ इस जंगा ऐसे लगेगा, और काफी अच्छा लगने वाला है हमारी बाइक में, तो यहाँ पर अपनी बाइक को एक नई लुक मिलने वाली है, तो एक आर ने जमारा कुछ इस जंगा ऐसे लगेगा, जैसे कि आप देख सकते हैं, और ये जंगा बिल्कुल अभी खाली है, तो अभी आप एक यहाँ पर रफली आइडिया ले सकते हैं, यहाँ से, हमारी बाइक की लुक कैसे लगने वाली है, मतलब कि पूरी तरह से हमारी बाइक की लुक चेंज होने वाली है, तो गाइस, यहाँ पर म हमारे sticker लगना है मतलब कि decal लगना है तो उसको लगाने के लिए हमको यह हटाना ज़रूरी है और सबसे पहले इनोंने starting की है टेल पैनल से जैसे आप देख सकते हैं तो टेल पैनल पर हमारे यहां पर लगने लगाने जा रहे हैं तो यह दोनों साइड लगेगा अभी एक साइड लग रहा है मतलब कि starting हमने इसी से की है और यहां पर अपना sticker लग चुका है और इसको यह इस blade से मतलब कि यह वाइपर टाइप को कुछ blade होता है प्रोपर तरीके से इसको press कर रहे हैं जिससे कि अच्छे से stick हो जाए टेल पैनल पर और एक साइड हमारे टेल पैनल पर आटेयर वाला sticker लग चुका है अब हम इसको दूसरी साइड में लगाने जा रहे हैं तो यह काफी अच्छे से कर रहे हैं इसको और बाकी look आप देख सकते हैं आटेयर काफी अच्छा लग रहा है तो यहां पर अपना यह वाला आटेयर का sticker भी लग गया है और अब आगे की stickers को लगाते हैं और अब यह लगाने जा रहे हैं कारनेज जैसा कि मैंने आपको दिखाया था वीडियो को स्टार्टिंग में तो कारनेज क स्टिकर लग चुका है और वीडियो के कुछ पार्ट में टाइमलैस में रखूआ जिससे कि आप बोर ना हो और आपको थोड़ा जल्दी जल्दी दिखाई दे कि बाइख में क्या कुछ हो रहा है और कैसे कैसे चेंजिस आ रहे हैं कि आपको थे पार्ट में टार्रीघ जल्दी तिस स्रिकर प्राटी जल्दी जल्दी और का अभवी हैं कि अवाब प्रटी फ्रॉब और चुके पर ले द घघी कि टार्ट रहे हैं कि अवाब भी हैं झाल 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 कार्णेज और मारवल का टच आप देख सकते हैं बाइक पर क्या ही लग रहा है और यहां पर लिखा है सियार डीकल डिजाइन्स आर्टियार और एक बार आप साइड से लुक देख लीजिए और आर्टियार भी आप देख सकते हैं आर्टियार काफी जच रहा है टेल पैनल पर और यह रहे साइड पैनल यह रहा वैनम और यह रहा कार्नेज और जैसा आप देख सकते हैं यहां पर मार्वल लिखा हुआ है और साइट का नाम है और यहां पर भी लिखा हुआ है टीवियस रेसिंग जैसा आप देख सकते हैं स्टिकर की फिनिशिंग काफी अच्छी आई है तो टैंक पर हमारे कुछ ऐसे स्टिकर लगे हुए हैं यह जगा पहले वाइट हुआ करती थी लेक स्टिकर मर्गार पर भी लगे हुए है जिसकी लूप काफी अच्छी आरी अमरगाड पर और सेम इसी तरीके से कुछ इस जंगा भी है वाइजर के अगर मैं बात करूँ तो दो स्क्रिप कुछ हमको यहाँ पर ऐसी मिलती है जैसा आप देख सकते हैं यह लगी हुई है और यहाँ पर लिखा है RTR यहाँ पर लिखा है CR DECAL DESIGNS जो की इनका साइट का नाम है और आप सर्च कर सकते हैं इसको और अगर मैं पीसीज की बात करूँ तो यह टैंक पर एक पूरा पीस नहीं लगा हुआ है यह सारे पीस अलग है मतलब जैसा आप देख सकते हैं कारनेज वाला पीस अलग है और यहाँ पर यह स्ट्रिप लगी हुई है यह पूरा अलग है मतलब उपर वाला पॉर्शन अलग है और कारनेज से जो नीचे वाला पॉर्शन लगा हुआ है जो की यह है ये भी portion अलग है तो सारे sticker है बिलकुल अलग है और जो इसके अंदर लगे हुए थे मतलब कि यहाँ पर एक racing strip वाला sticker होता है वो मैंने नई हटवाए यहाँ पर लिखा होता है hyper edge तो वो वाले sticker मैंने नई हटवाए क्योंकि बाइचांस कभी यह wrap खराब भी होने लगा तो हमारे sticker से छेड़ साड नहीं होगी जो इसमें stock वाले लगे हुए हैं और stock वाले भी sticker काफी अच्छे लगते हैं बाइक पर लगे हुए जो की Apache में आते हैं जो stock वाले थे वो मैंने वैसे ही रहने दिये कर दो कि अच्छे हैं जो कि अच्छे हैं झाल झाल तो गाई एक बार कमेंट करकर बताईएगा कि वीडियो आपको कैसी लगी इस रैप को आप भी अपनी बाइक के लिए परचेज कर सकते हैं अगर आपके पास अपाचे आर्टी आरह रहे है या आपके पास डॉमीना रहे है के टीम है आरवन फाइव है crdcldesign.com पर आपको अपनी बाइक के लिए रैप मिल जाएगा तो वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं कुछ इस तरह से आपको ये किट मिलने वाली है बस आपको डिजाइन चूज करना है कि आपको किस तरह के डिजाइन मंगाना है बाकी मैंने रैड और ब्लैक वाला हुआ है और वैनम का सिंबल है और बाकी इस वीडियो में इतना ही था अगर आप कोई वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजेगा मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में तब तक के लिए बावाए